नमस्कार दोस्तों आउसीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम दो रंग का ये खुबसूरत सा डिजाइन बनाएंगे जिसे आप बच्चों के स्वेटर में, कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में, टूपी में, शॉक्स में, शूज में, चाहें किसी भी मन्चाहे प्र अब उसी रंग के उन से सभी फंदे सीधा बना लें सेकंड रो और रॉंग साइट सभी फंदे उल्टे बना लिये जाएंगे दो लाइन प्लेन बनाने के बाद तीसरी लाइन में हम दूसरे रंग काउन अटैच करेंगे और पांच फंदे सीधा बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच फिर दो फंदा स्लिप करेंगे फिर आठ फंदा सीधा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फिर दो फंदा स्लिप करेंगे फिर आठ फंदा सीधा फिर दो फंदा स्लिप करेंगे फिर आठ फंदा सीधा पहले हमने पांच फंदा सीधा बनाया फिर दो फंदा स्लिप किया फिर आठ फंदा सीधा फिर दो फंदा स्लिप किया इसी तरह करते हुए आठ फंदा सीधा और दो फंदा सीधा करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे शुरुआत में भी पांच फंदा सीधा आये था और लास्ट में भी पांच फंदा सीधा आएगा फूर्थ रो और रौनग सैट पहला फंदा सीधा फिर छार फंदा सीधा स्लिप किया हुए फंदे को सीधा करेंगे और बुने फ़ाट फंदो को सीधा बंदेंगे फिर slip किये हुए फंदे को slip करेंगे और बुने हुए फंदे को सीधा बुलेंगे इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे पहला फंदा उल्टा रहेगा और लास्ट फंदा उल्टा रहेगा फिफ्थ रो और फ्रन्ट साइट पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और चार फंदो को हम उल्टा बुनेंगे दूसरे रंगे हुन से फिर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे यानि आठ फंदा उल्टा उन दूसरी और करेंगे slip की हुए फंदे को slip करेंगे उन अपनी और करेंगे और बुने हुए आठ फंदों को उल्टा बुन लेंगे इसी तरह बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट करेंगे 6th row और रॉंग साइज 6th row 4th row की तरह बनाए जाएगा यानि पहला और आखरी फंदा उल्टा बीच के बुने हुए फंदे सीधे और slip किया हुए फंदा slip करेंगे बुने हुए फंदे सीधे बनाए जाएँगे slip किया हुए फंदा slip कर लेंगे और बुना हुए फंदा सीधा बनाए इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे साथवी लाइन में पहले रंके उनसे सभी फंदा सीधा बना लिया जाएगा आठवी लाइन और रंक साइट सभी फंदे उल्टे बना लिया जाएंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ और फिर दो फंदा स्लिप करेंगे ये दो फंदा इन बने हुए आठ फंदों में से चौथा और पांच वा फंदा है तीन फंदा यहाँ पे देखिए बना जा चुका है ये चौथा फंदा है और ये पांच वा फंदा और अब आठ फंदा सीधा बनेंगे देखिए ये उतारे हुए दो फंदे हैं तो ये दो फंदे बने जाएंगे और दूसरी साइट से दोनों साइट से तीन तीन फंदे ये तीन फंदा हो गया चार पांच और इस साइट इसमें से भी तीन फंदा छे साथ आठ और बने हुए आठ फंदों में से ये तीन फंद इधर आ गया, चौथा और पांचवाँ फंदा स्लिप कर लेंगे इसी तरह आठ फंदा सीधा बुनते हुए और दो फंदा स्लिप करते हुए पूरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे शुरुआत में भी हमने दो फंदा स्लिप किया है और लास्ट में भी हम दो फंदा स्लिप कर लेंगे और अब रांग साइड से स्लिप किया हुए फंदे स्लिप कर लेंगे और बुना हुआ फंदा सीधा बुन लेंगे बुना हुआ फंदा स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और बुना हुआ फंदा सीधा बुन लेंगे इसी तरह करते हुए पुरी लाइन कम्प्लीट कर लेंगे ग्यार में लाइन और फ्रंट साइड स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे और बुना हुआ फंदा इस लाइन में हम उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और करेंगे स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे उन अपनी और करेंगे और बुना हुआ फंदा उल्टा बुनेंगे आठो फंदा उल्टा बुनेंगे Slip किया हुब पंदnya Slip करेंगे, बुना हुब पंद is line में उलटा बनेंगे 12th row और wrong side Slip किया हुब पंदा Slip करेंगे और बुना हुब पंदा इस line में सीधा बनेंगे देखिये बुने हुए फंदों को पहली लाइन में हमने सीधा दूसरी लाइन में भी सीधा तीसरी लाइन में उल्टा और चौते लाइन में फिर से सीधा बुन रहा है देखिये इसी तरह करते हुए उतारा हुआ फंदा उतार लेंगे और बुना हुआ फंदा सीधा बुनते जाएंगे उतारा हुआ फंदा उतार लेंगे और बुना हुआ फंदा सीधा बुनते जाएंगे तेरा भी लाइन से फिर पहला लाइन शुरू हो जाएगा यानि पहले रंगे उन से सभी फंदा बारा लाइनों का ये रिपीटेड डिजाइन है और इन्हीं बारा लाइनों को दोहराते रहने से डिजाइन अपने आप बनता चला जाएगा सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और रॉंग सैट से ऐसा तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है इसे आप अपने स्वाटर में बनाएए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का न प्राइने बाद